Hello everyone, welcome to our channel. आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे chandrayaan 3 के बारे में। भारत विश्व का पहला देश है जिसने चंद्रमा के साउथ पोल पर 23 अगस्त को सॉफ्ट लैंडिंग किया। आज के इस chandrayaan 3 के वीडियो में मेनली हम निम्न बिंदुओं पर चर्चा करेंगे, जैसे what is chandrayaan 3 mission, chandrayaan 3 mission क्या है, how to land chandrayaan 3 on moon, chandrayaan 3 चंद्रमा पर कैसे उतरा, how to work chandrayaan 3 mission on moon, chandrayaan 3 पर कैसे काम किया, aim of chandrayaan 3 on moon, चंद्रमा पर भेजने का उद्देश्य क्या था, how many thing are research by chandrayaan 3, चंद्रमा पर chandrayaan 3 के द्वारा कितनी चीज़ों का रिसर्च किया गया।
chandrayaan 3 को
इस वीडियो में मेनली हम इन टॉपिक को कवर करा है। What is chandrayaan 3 mission. 14 जुलाई 2023 को chandrayaan 3 mission को लॉन्च किया गया एस डी एस सी यानी कि सतीश धवन स्पेस सेंटर श्रीहरिकोटा से। 5 अगस्त को यह मिशन चंद्रमा की कक्षा में प्रवेश कर गया। 17 अगस्त को लैंडर मॉड्यूल प्रोपल्सन मॉड्यूल से अलग हो गया। 18 और 20 अगस्त को पहली और दूसरी डिवॉस्टिंग हुई। नेक्स्ट है how to land chandrayaan 3 on moon, यानी कि किसी प्रकार का लूनर लैंडिंग कैसे होता है, इसका एक जनरल ओवरव्यू। इसमें आता है आपका पहले ट्रेजेक्टरी फेज, यानी कि ट्रेजेक्टरी फेज क्या होता है, चंद्रमा की सतह पर वांछित यानी कि इच्छा अनुसार लैंडिंग स्थल पर पहुंचने के लिए सावधानीपूर्वक प्लान ट्रेजेक्टरी को फॉलो करना। chandrayaan 3 सबसे पहले चंद्र कक्षा में प्रवेश करेगा। फिर आपका आता है डिसेंट फेज। डिसेंट फेज क्या होता है, इस फेज के दौरान अंतरिक्ष यान धीमा हो जाएगा और लैंडिंग साइट तक पहुंचने के लिए अपने ट्रेजेक्टरी फेज को एडजस्ट करेगा। नेक्स्ट आपका आता है इस चरण में कई इंजन बर्न और कोर्स यानी कि थ्रस्ट पाठ्यक्रम शामिल हैं। नेक्स्ट आपका आता है ऑटोनॉमस। ऑटोनॉमस क्या होता है, ऑटोनॉमस लैंडिंग स्वतः पाठ्यक्रम, यानी कि इसमें नेविगेशन सिस्टम लगा होता है जो ऑन बोर्ड सेंसर और कैमरा से लैस होता है, जो यह आइडेंटिफाई करने में हेल्प करेगा कि सेफ लैंडिंग कहाँ पर हो और उसके डिसाइड को हम कैसे एडजस्ट करें, यानी कि समस्याओं से बचने के लिए यह चरण काफ़ी इंपॉर्टेंट है। सुटेबल स्पॉट यानी कि सुटेबल स्थान का सिलेक्शन करता है। नेक्स्ट आपका आता है पावर डिसेंट। पावर डिसेंट क्या होता है, स्पेसक्राफ्ट यानी किसी भी प्रकार का अंतरिक्ष यान के इंजन या थ्रस्टर का उपयोग उसकी गति को धीमा करने के लिए किया जाता है। जैसे जैसे यह चंद्रमा पर पहुंचता है उसकी सरफेस यानी कि सतह पर धीरे धीरे नीचे की तरफ उतरता है। नेक्स्ट आपका आता है टच डाउन, यानी कि चंद्रमा की सतह या सरफेस पर chandrayaan 3 स्पेसक्राफ्ट धीरे धीरे कैसे उतरेगा। मिशन के आधार पर लैंडिंग होने के बाद vikram lander से pragyan Rover बाहर की तरफ निकलता है। नेक्स्ट फेज आता है कम्युनिकेशन। इस फेज के दौरान मिशन को अर्थ से कंट्रोल किया जाता है with the help of communication के थ्रू, या ताकि स्पेसक्राफ्ट के प्रोग्रेस को दिशा निर्देश दिया जा सके एक रियल टाइम का कि कब किस टाइम पर प्रॉपर लैंडिंग करनी है। chandrayaan 3 की लैंडिंग प्रोसेस इसके डिज़ाइन और मिशन के उद्देश्यों पर निर्भर करेगा और कोई भी अपडेट या बदलाव इसमें इसरो यानी कि इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन से किया जाता है।
नेक्स्ट आपका आता है how to work chandrayaan 3 mission on moon. तो इसमें क्या होता है, चंद्र मिशन आमतौर पर कैसे चलते हैं या चंद्रमा पर सफलतापूर्वक लैंडिंग के बाद कैसे क्या होगा। पेलोड डिप्लॉयमेंट, chandrayaan 3 के साइंटिफिक इंस्ट्रूमेंट, रोवर और अदर पेलोड वे आमतौर पर होंगे, लेकिन रोवर तुरंत बाहर की तरफ मून के सरफेस पर रन करने लगेगा। ये पेलोड संचालन के लिए डिज़ाइन किए गए हैं। इसका प्रयोग एक्सपेरिमेंट करने के लिए, डाटा को इकट्ठा करने के लिए और स्पेसिफिक टास्क को पूरा करने के लिए है, जो कि लूनर सरफेस पर काम करेगा। मिशन के रोवर में लगे इंस्ट्रूमेंट डाटा को कलेक्ट करना शुरू कर देंगे और इसे वापस पृथ्वी पर भेजने लगते हैं। इस डाटा में इमेज, जियोलॉजिकल डाटा यानी कि भूवैज्ञानिक, टेम्परेचर की रीडिंग और बहुत कुछ मिशन के उद्देश्यों पर निर्भर करेगा। chandrayaan 3 सैटेलाइट या ग्राउंड स्टेशन के माध्यम से कम्युनिकेशन को मेंटेन बनाए रखता है अर्थ के साथ। कम्युनिकेशन के द्वारा डाटा को रिसीव किया जाता है और कमांड यानी कि दिशा निर्देश दिया जाता है तथा स्पेसक्राफ्ट की हेल्थ यानी कि स्वास्थ्य और एक्टिविटीज यानी कि गतिविधियों को ध्यान में रखा जाता है। नेक्स्ट आपका आता है साइंटिफिक रिसर्च। chandrayaan 3 के द्वारा कलेक्ट किए गए डाटा को पृथ्वी पर साइंटिस्ट एनालाइज यानी कि विश्लेषण करेंगे जो मून के द्वारा प्राप्त किए गए हैं, जैसे मून की जियोलॉजी यानी कि भूविज्ञान, एटमॉस्फेयर वातावरण और अदर प्रॉपर्टीज़ के बारे में। यह शोध रिसर्च चंद्रमा और उसकी हिस्ट्री को समझने में हेल्प करेगा। chandrayaan 3 mission को कंट्रोल और ऑपरेट अर्थ के थ्रू किया जाता है। अर्थ से यह देखा जाता है कि यह सही ढंग से कार्य कर रहा है और एडजस्टमेंट की ज़रूरत है क्या मिशन को अचीव करने के लिए। नेक्स्ट फेज आपका आता है मिशन ड्यूरेशन यानी कि लूनर मिशन यानी कि चंद्र की अवधि। मिशन के आधार पर काफ़ी डिफरेंट हो सकती है इसके डिज़ाइन और ऑब्जेक्टिव के बेसिस पर। कुछ मिशन शॉर्ट टर्म यानी कि अल्पकालिक होते हैं, कुछ अस्थायी होते हैं जैसे सप्ताह, महीने या वर्ष, या कुछ ऐसे होते हैं जो कंटिन्यू यानी कि जारी रहते हैं। chandrayaan 3 का मिशन उसके गोल और डिजाइन पर डिपेंड करता है। इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा निर्धारित किया जाता है, जिसको हम बोलते हैं इसरो। नेक्स्ट आपका आता है aim of chandrayaan 3 mission on moon. Generally चंद्र यानी कि लूनर मिशन के कॉमन ऑब्जेक्टिव होते हैं, जैसे मून्स जियोलॉजी यानी कि चंद्रमा के भूविज्ञान, मिनरल कंपोजिशन, खनिज पर शोध, टोपोलॉजी, स्थलाकृत और लूनर सरफेस के इन्वायरमेंट के बारे में जानकारी को कलेक्ट करना। इसके थ्रू मून्स की हिस्ट्री यानी कि चंद्रमा का इतिहास और इवोल्यूशन यानी कि विकास के बारे में बेहतर ढंग से समझने में मदद कर सकता है। परीक्षण करने के लिए न्यू टेक्नोलॉजी के बारे में जान सकें कि कैसे लैंडिंग और कम्युनिकेशन तथा रोवर और साइंटिफिक इंस्ट्रूमेंट को और बेहतर किया जाए। नेक्स्ट फेज आपका आता है रिसर्च यानी कि वैल्यूएबल, किसी ऐसे मूल्यवान चीज़ों के बारे में खोज करना। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आपसे रिक्वेस्ट है ऐसे इन्फॉर्मेटिव वीडियो को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें। तो नेक्स्ट फेज आपका है वैल्यूएबल यानी कि रिसर्च यानी कि मूल्यवान चीज़ों के बारे में खोज करना। ये किन किन चीज़ों के बारे में खोज करता है, कुछ इस तरह से जैसा कि आपके सामने जनरल ओवरव्यू दिख रहा है, ये रिसर्च कर रहा है। फॉर एग्जांपल के तौर पर हम इसमें वाटर यानी कि पानी, आइस यानी कि बर्फ़ और खनिज यानी कि मिनरल जैसे संसाधन संभावित रूप से फ्यूचर लूनर के लिए काफ़ी इफ़ेक्टिव हो सकता है। आवास यानी कि हैबिटाट, स्पेस एक्सप्लोरेशन मिशन, अंतरिक्ष अन्वेषण मिशन के लिए यानी कि इंटरनेशनल कोलाब्रेशन, अंतर्राष्ट्रीय सहयोग, सहयोग करना, अन्य अंतरिक्ष स्पेस एजेंसीज और देशों के साथ चंद्र में डाटा, संसाधन और विशेषता को साझा करना। नेक्स्ट पेज आता है इंस्पायरेशन एंड एजुकेशन। इससे क्या प्रेरणा और शिक्षा मिलती है? प्रेरित करने के लिए अंतरिक्ष के बारे में जनता और भावी पीढ़ियाँ यानी कि न्यू जनरेशन आउटरीच के माध्यम से एक्सप्लोरेशन यानी कि अन्वेषण और साइंस यानी कि विज्ञान और एजुकेशन प्रोग्राम को आसानी से सीख और समझते हैं। नेक्स्ट आता है how many thing are research by chandrayaan 3। चंद्रमा पर chandrayaan 3 के द्वारा कितनी चीज़ों का रिसर्च हुआ यानी कि how many thing are research by chandrayaan 3। chandrayaan 3 जिस जगह पर लैंड किया था उसका नाम शिवशक्ति पॉइंट रखा गया है, जो कि वहां से चलकर 101 मीटर की दूरी तय किया। इस दूरी को रोवर ने 10 दिन में तय किया था। इसके चलने की शक्ति 1 एम पर सेकंड थी। अब हम बात करेंगे कि इतने दिन में chandrayaan 3 किन किन चीज़ों की खोज की। 11 दिनों में लैंडर और रोवर ने ऐसे तत्वों का पता लगाया जो अभी तक नहीं पता था। चाँद पर मिट्टी की जांच की और चाँद पर टेम्परेचर के पैटर्न के बदलाव का अध्ययन किया और ये पता लगाया गया कि चाँद पर भी भूकंप आते हैं। चाँद के साउथ पोल पर mainly sulphur, calcium, chromium, aluminium, iron, titanium की प्रेजेंस यानी कि मौजूदगी का भी पता किया गया और प्लाज्मा को भी खोजा गया और चाँद की सतह का तापमान अलग-अलग जगह पर अलग-अलग पाया गया है। आज के लिए इतना ही। आपसे फिर मुलाकात होगी एक न्यू वीडियो के न्यू टॉपिक के साथ। तब तक आप वीडियो को लाइक करें और शेयर करें अपने फैमिली मेम्बर और दोस्तों के साथ, और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और बेल नोटिफिकेशन को प्रेस करें ताकि हर अपडेट आपको मिल सके। धन्यवाद।